हेलो बच्चों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आज हम क्लास फोर्थ चैप्टर नंबर 8 चतुर चित्रकार। कल हमने चैप्टर नंबर 7 के क्वेश्चन आंसर करे थे, आज हम ये वाला चैप्टर पढ़ेंगे। अच्छे से आप समझ जाए। चतुर मने चालाक, चित्रकार जो पेंटिंग वगैरह बनाते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। चित्रकार सुनसान जगह में बना रहा था चित्र। इतने ही में वहां आ गया यमराज का मित्र। उसे देखकर चित्रकार के तुरंत उड़ गए होश। नदी पहाड़ पेड़ पत्तों का रहना गया कुछ जोश। फिर उसको कुछ हिम्मत आई, देख उसे चुपचाप बोला, सुंदर चित्र बना दूं, बैठ जाइए आप। उकरू मुकरू बैठ गया वह सारे अंग बटोर। बड़े ध्यान से लगा देखने चित्रकार की ओर। चित्रकार ने कहा, हो गया आगे का तैयार, अब मुंह आप उधर तो करिए जंगल के सरदार। बैठ गया वह पीठ फिराकर चित्रकार की ओर। चित्रकार चुपके से खिसका जैसे कोई चोर। अब देखो, ये एक पोयम है। अब इसमें चित्रकार के बारे में बताया गया। जो चित्रकार है वो लोग हमेशा अपनी ड्राइंग वगैरह, जो वो नक्शा वगैरह जो भी वो बनाते हैं, सीनरी वगैरह, तो वो एक सुनसान जगह पर जाकर बनाते हैं जहां पे कोई भी उनको डिस्टर्ब ना करे और कोई उनको हल्ला गुल्ला वहां पर नहीं चाहिए, शोर शराबा। चित्रकार माने वो जो पेंट, पेंटर होते हैं, वो पेंटिंग करते हैं, उसे चित्रकार कहते हैं। सुनसान माने वीरान, जहां पर कोई ना आता हो, जगह में बना रहा था चित्र, वहां पे वो एक चित्र नक्शा बना रहा था। इतने में वहां पे कौन आ गया? यमराज का मित्र, यानी कि यमराज किसे कहते हैं? जो मृत्यु का देवता होता है ना, जो उसे कहते हैं यमराज। वहां पे आ गया, कौन आ गया? मृत्यु का देवता, यानी कि शेर। शेर आ गया वहां। देखिए, उसे देखकर चित्रकार के तुरंत उड़ गए। उसको देखकर वो जो पेंटर था उसके क्या उड़ गए? होश उड़ गए। होश उड़ गए मतलब वो घबरा गए। होश उड़ जा गए का मतलब होता है घबरा जाना। वो उस चित्रकार जो है उस शेर को देखकर घबरा गया। नदी पहाड़ पेड़ पत्तों का रहना गया उसे। जब वो वहां पे नदी पत्ते पेड़ पौधे जो वहां पे वो सुनसान में उनका चित्र बना रहा था, ये सब का उसको होश नहीं रहा उस शेर को देख के। फिर उसको कुछ हिम्मत आई, फिर उसको थोड़ी हिम्मत आई, देखकर उसको चुपचाप बोला, उसको देखता रहा और कहा कि बोला सुंदर चित्र बना। वो उसको क्या कहने लगा, आप बैठ जाइए, मैं आपका एक सुंदर सा चित्र बना देता। उकरू मुकरू बैठ गया वह सारे अंग बटो। उकरू मुकरू किसे कहते हैं? मतलब अपने घुटनों को मोड़कर अपने मतलब ऐसे छाती के बल बैठना। ये देखो जिस तरह ये बैठा है, उस तरह बैठना, उसको कहते हैं अपना यानी सारा शरीर इकट्ठा करके अपने घुटनों के बल ऐसे करके बैठना। बड़े ध्यान से लगा देखने वो क्या करा, वो पेंटर शेर जो है वो उसको ध्यान से देखने का चित्रकार चित्रकार को, यानी कि भाई ये मेरी पेंटिंग बना रहा है तो मैं इसको ध्यान से देखता हूँ। चित्रकार ने कहा, हो गया आगे। उसने चित्रकार ने कहा, अब आगे का पोर्शन जो है आपका वो तैयार हो गया, आप आप जो है उधर अपना मुँह करिए जंगल के सरदार। शेर जो होता है वो जंगल का सरदार होता है। तो उसने उनको कहा कि आगे का हो गया, अब आप पीछे, पीठ के पीछे मुड़ जाइए। अब वो क्या है, वो शेर जो है, अब देखो यहाँ बैठा है। पी, बैठ गया वह पीठ फिरा के चित्रकार। अब देखो वो चित्रकार की तरफ़ अपना पीठ करके बैठ गया। चित्रकार चुपके से खिसका जैसे कोई चित्रकार, वो शेर जो है उधर देख रहा था, वो चुपचाप से खिसक गया और वहाँ से चोरों की तरह भाग गया। बैठा देर तक आँख मूंद कर पीठ घुमाकर शेर बैठे बैठे लगा सोचने इधर हुई क्यों देर। अब शेर जो है अपनी आँखें मूंद कर, अपनी आँखें बंद कर कर अपनी पीठ घुमाकर जो है वो बैठ गया और बैठे बैठे वो सोचने लगा, इतनी देर क्यों लग रही है चित्र बनाने में। अब आगे बढ़िए। झील किनारे नाव लगी थी, एक रखा था बाँस। चित्रकार ने नाव पकड़कर ली जी भर के सांस। अब देखो, झील के किनारे जो झील होती, नदी के किनारे वहाँ पे एक नाव रखी गई थी। वहाँ नाव के साथ एक बाँस भी था, वो ऐसे नाव को चलाते हैं पानी में। चित्रकार ने फटाफट से उस नाव पे बैठा और वहाँ से भाग गया। और चित्रकार जब नाव के, नाव पर बैठकर भागा तो बीच में जाके उसने थोड़ी सी सांस ले ली, क्योंकि वो शेर से डर रहा था। अगर शेर हमारे सामने आएगा तो हम भी डर जाएँगे। जल्दी जल्दी नाव चलाकर निकल गया वो दूर। जल्दी जल्दी उसने नाव चलाया और बहुत दूर निकल गया। इधर शेर था धोखा खाकर झुंझलाहट में चोर। अब शेर ने क्या खाया था? धोखा, क्योंकि उसे कहा था आप उधर मुड़ जाइए, मैं आपका चित्र बनाता हूँ। लेकिन वो झुंझलाहट माने गुस्सा। शेर को क्या था? धोखा खाकर बहुत ज़्यादा गुस्सा, गुस्से में वो चूर हो गया था। शेर बहुत खिसिया कर बोला, नाव जरा ले रोक। शेर ने बहुत ज़ोर से नाराज़ होकर कहा, नाव को जरा रोक ले, कलम और कागज़ तो ले जा रे कायर डरफोक। उसने क्या कहा? ए डरफोक, ए कायर, यानी कि डरफोक, अपना कागज़ और कलम तो लेके जा। चित्रकार ने कहा, तुरंत ही रखिए अपने पास। चित्रकार ने वहाँ से आवाज़ देके कहा, तुरंत आप अपने पास ही रखिए, चित्रकला का आप कीजिए जंगल में अभ्यास। उसने कहा कि आप जो ये चित्रकला, ये पेंटिंग का जो है अभ्यास करिए। अभ्यास मैंने लगातार उसको बनाते रहिए, प्रैक्टिस करिए। तो कोई भी हो, शेर को देख के तो हर कोई डरेगा। तो इसलिए चित्रकार ने जो है वहाँ से मौका देख के वो भाग गए। तो बच्चों, इस चैप्टर के रचयिता यानी कि इसके राइटर है राम नरेश त्रिपाठी जी। तो हमने यहाँ से यहाँ तक क्वेश्चन आंसर, ये सॉरी, चैप्टर आज कंप्लीट कर लिया। आप ये शब्दार्थ जो है वो अपनी बुक से देखकर अपनी कॉपी पे अच्छे से उतार लेना और अच्छे से इसको लिख लेना, डेट वगैरह डाल के। और हम कल ये क्वेश्चन आंसर और ये कविता की पंक्तियां और ये टिक क्रॉस ये वगैरह हम इंशाअल्लाह कर करेंगे। अल्लाह।